मास्टर अपनी चाकू से राक्षस का सीना चीर कर उसका लावा जैसा खून बाहर निकाल लेता है। इसके बाद वो दो कैदी लर्कों की बॉड़ी में चीरा लगा कर राक्षस का खून भर देते हैं। लड़कों की बॉड़ी में राक्षस के खून का असर दिखने लगता है। अगले दिन जब इनको मंदिल लाया जाता है तो मास्टर इन दोनों को जिंदा देखकर बहुत खुश होता है। क्योंकि आज तक सेक्रों लोगों में राक्षस का खून डालने पर वो सबी मर जाते थे। दरसल इन लड़कों के गाव पर राक्षस ने हमला करके सारे गाव वालों को मार दिया था सिर्फ इन दो लड़कों को छोड़कर इसलिए मास्टर इन लड़कों को डीमन हंटर बनाना चाहता है जो राक्षिसों को मार कर इन लोगों की रक्षा कर सके इसके बाद लड़के की बागी के टाइगर श्रोफ की तरह बहुत कड़ी ट्रेनिंग होती है, जहां एक लड़की को वैन से प्यार हो जाता है, इसलिए वो रात में इनको कैद से आजाद कराने की कोशिस करती है, तब ही लड़के के अंदर का शैतान लड़की को काट लेता ह मास्टर के लोग लड़कों को खोजने की कोशिस करते हैं, वही लड़की शैतान के काटने से मरने वाली थी, इसलिए वैन अपनी आजादी की जगह अपने प्यार को बचाने के लिए उसे मंदिल ले आता है, जिसके बाद दोनों को भागने की सजा भी दी जाती है, दोस्त तो यदि आपने भी किसी से सच्चा प्यार किया है, तो वीडियो को लाइक करके उसका नाम कमेंट करें